सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंडी के बटन को भी जरूर दब हलो नमस्कार मैं हूँ अमेद दिक्षद और आप देख रहे हैं AD Education आप देख रहे हैं इस समय कोस 504 और कोस 505 के लिए वीडियो लेक्चर सीरीज इस वीडियो सीरीज में अभी तक आपने अगर पहले के वीडियो लेक्षर को नहीं देखा है तो जहूर देखिए बहतर तयारी कीजिए इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सभी लेक्षर की लिंक मिल जाएगी आज इस लेक्षर में हम आगे बढ़ रहे है है और कवर करेंगे हमारे अगले टॉपिक को कि है को फॉष पांसो पांच का लॉफ तीन का यह टॉपिक है का यह तस का टॉपिक नमबर है 10.4.5 तक हम कवर करेंगे आज तो चलिए इस टॉपिक में आगे बढ़ते हैं 10.4.5 प्रेक्शन टेक्टिक में आपको यह बताए गया है देखिए आपर के अपलोकन शब्दकार्त यहां पर बताए गया है तो देखें चीजों को देखकर उसको समझना और देखते हुए उनका मूल अधारन करना यह एक अच्छी टेक्निक होती है इसको आगे हम समझते है जैसे कि आप अमने बच्चों के अधिकम कॉशनों के मूल इंदाने के लिए प्रयोग कर सकते हैं परयाव अधिन की किसी आवधारना को और किसी कॉंसेप्ट को मूल की समझ की विविन परिष्टितियों में प्रयोग की आवश्रक्ता होती है इसका मतलब यह है कि यहाँ पर अवलोकन करके बहुत से चीज़ों को समझा जा सकता है बच्चों का मूल इंदान की यह सकता है सूचन और ग्यान के लावग बच्चों की मनुव्रतियां मूलने को समझने में साहता करती है अवलोकन की तक्णिके प्रवाशली डंग से कक्षा में कई करियाओं को बच्चो को करते हुग, देखती हुए की जा सकते हैं उधारण के लिए जैसे कि आप कार्य करने संब्दित आदते हों परेवरण के पिति अभीवतियों का अवलोकन कर सकते हैं सब्सक्राइब करने की योगता को जा सकते हैं, समस्ता सुलजाने की योगता को बच्चों की समझ सकते हैं, कक्षाम है, विवित्ता के पृतिक पृतिकरिया क्या है, उनकी किस तरह से वो काम करते हैं, विचारों और समझ का क्या विकास है, यह सभी चीज अवलोकन तकनीक के दौरान आप प्रियोग करके उपकरणों के साहता से सम्मिलित करके जिसे अब लोगन कर शडियूल बनाईए रेटिंग स्केल देजिए बच्छों को स्कोर्ड कार्ड बनाईए इन चीदों के आधार पर उब्जर्वेशन के आधार पर तो यह परयावड़ा देन के मूल पुष्टिका का एक पन्ना आप ऐसा रखे जिसमें बच्चे के मूल दिद्धान से लिए रिकॉर्ड रखे जा सकते तो देखे विद्याला के पूरे सत्तर के दौरण ऐसी कई चीज़े होती हैं समय समय पर जिसको रिकॉर्ड करके रखना उन उन उब्जर्वेशन को जो के बारे में आपने की हैं आगे चलके उनके बारे में एक अच्छा फीडबेक देने में उनकी मूल्यांकर करने में बहुत साहता करता है तो अब लिएकर शडूल का निर्मान निमलिखित बिन्दूों को ध्यान पर रखकर आप कीजिए कैसे बनाएंगे आप शडूल यह ध प्रति और बच्चों के प्रति उनका क्या भाव है क्या उनका विचार है और इसके अलावा संसादनों का उपयोग यानि कि रिसॉर्स को कैसे उपयोग कर रहे हैं सभी के लिए कितना सम्मान रख रहे हैं शर्म कितना कर रहे हैं यानि कि मैनत करने में कितने अच्छे हैं सी कीजिए तो आपके लिए बहतर होगा और बच्चों के लिए भी तो रेटिंग स्केल का एक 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 जांपल भी दिया गया है यह दिया गया है यह दिया गया है तो एक पूरी टेबल बताई गई है कि पूइंट दिये गए है कि अजमोर के फिर बता नहीं है पूरी तरह से बतानओं पूरी तरह से उस्थरा के प्रशन यहां पर दिये गए हैं तो एक तरह से गेम जैसा ही तो इसको आप रेटिंग इसका हिर बच्चों को आप घजल दिखेग Segn बया श्रुखम सिखा सकते हैं यहां पर आगे बता गया रिकॉर्डिंग का मतलब यह है कि ऐसी रिकॉर्डिंग अध्यापक को अध्यापक को उसके अपने से समधित पुरण बनार्ण करती है recording का मतलब यह है कि जो चीज़ें हो रही है जो बातलाप हो रही है जो अधिगम की क्रिया हो रही है उनको record करिए machine दोरा record करने से आप क्या सोतंतर महसूस करते हैं आपको engage नहीं होना है और यह पूर्ण रूप से next box और वस्तो निश्ट होता है यह आपको सुनना और देखना की recording करना जो बच्चों के के द्वारा आप उन्हें सिखा सकते हैं से कई गेम डिजाइन कर सकते हैं जिसे खेलते हुए बच्चे सीगें कई महत्वूर्ण टॉपिक परेवर रहते हैं आगे घर में किये जाने वाले परिक्षण अब कई तरह कि घर में भी आप परिक्षण उस्तोंकों के मार्द्यम स अब से सामगरी सेठ्वशन सानों में करने के आधार पर दिये जा सकते हैं घर में ले जाकर भी कई टेस्ट बड़े बड़े जो सकते हैं या अधिक व्यस्तदा वाले अविचार वाले परशने हैं उनको वह परियोग कर सकते हैं इसे कक्षा में बच्चों को साथ अंता क्र रट्टा मानने की प्रिवत्ति उनके मन से खत्म हो जाती एसस में बताया गया है मूलनर्धार की कंसर में समू परिक्षण गुरुप में देखिए कोई भी चीज टेस्क करना बहुत अच्छा माना जाता है अच्छा कह सकते हैं जब गुरुप में काम करते हैं बच्चे तो गइसे खत्म कोई इंदर धनुषण के बारे में बताना है तो उन्हों ने बच्चों को अलग अज अलग गुरुप में पटा और हर गुरुप को बच्चों के एक नाम तरह किस तरह की तरह से अलगलग रंगी जलिए और अलग योगिता वाले बहुति तरह से तरह को हरी सब्ञेस चुंजह गया तो कि किसी समूज्ञ में परिक्षन इसमें किए कुसी समस्याओ को डी संपादित करते हैं और कर विभीबियों की जाते हाँ बत्चों को चुनने की सुद्नता ती जाती है और वो उसके आधान पर उनके कई परिक्षण यहां पर किये जाते हैं तो यह भी एक यहां पर टेक्नीक बताई गया है विसमें आखरी जो टॉपिक है वो यह है 10.5 परवान अध्यान में अधिगाम अध्यान के मूल अध्यान के दौरान ध्यान में रखने हों के बात हैं तो यह बात हैं आप ध्यान रखें परवान अध्यान से सम्मंदित जो आपको याद रखनी चाहिए एक अच्छे मूल अध्यान के लिए तो यह ध्यान रखें कि इस सारी चीज़ास में शामिल कोनी चाहिए यहीं इसमें बताएगे हैं विवन प्रकार के परिक्षण तकनीकों का भी प्रयोग होना चाहिए तो कि पंद्धियां बहुत सी अपनाएंगे तो परिक्षण के तरीके भी बहुत सारे होने पुछ सक है इस चीज के लिए यह धान रख के के उच्जे तरह से कौशनों का विकास करें, अध्यापक को याद करने के प्रश्णों के अलावा ऐसे प्रश्णों का प्रयोग का परिक्षान करना चाहिए, कुछ कौशल ऐसे हो जैसे कि समस्य समाधान हो, या फिर नियमों का प्रियोग करके बरिस्टतियों को समझना तो इन टेक्नीक्स को भी परिवर रधन में सीखने में शामल किया जाना चाहिए मूलिट धारण में क्योंकि ये भी आम जिंदगी में बहुत काम देती हैं ये इसमें पताया गया है जाचने के लिए प्रदर्शित करना यानि कि शो क भाते समय और मूलिट धानट करते समय इन टेक्नीकों का इस्तेमाल कीजिए तो काफी कुछ उनकी छमताओं का अकलन किया जा सकता है बच्चों के विशलेशन के कौशल को समझने के लिए आप कई तरह के अनुमान किस तरह से लगाते हैं तत्या और की पहचान किस तरह से कर करने की शमता ये सब चीजें भी आप मूलिट धान में शामिल कीजिए तो बच्चे का एक ओवरॉल डेवलमेंट आपको समझ में आएगा समपेशन करने की योगता के बारे में जाना है यान कि अलगलग छेत्रों से लिए गए अधिकम को जोडना और सजनात्मक चिंतन से स मच्चा को सुल जाना तो किस तरह से एक सब्जेक्ट की चीज दूसरे सब्जेक्ट की चीजों से मिला कर वो सीख सकते हैं या एक टॉपिक को दूसरे टॉपिक से मिला कर सीखा जा सकता है इस चीज का भी आंकलन उनका मूलिट धाना कीजिए ये चीज भी उनके लिए कई यसी चीज़ें हैं, कई तरह के प्रशन आप ऐसे त्यार कर सकते हैं, टेक्नीक सोगती हैं, आप में देखी भी होंगी, इन सभी चीज़ों को जितना आप जादा शामिल करेंगे, उतना ही बच्चे का मूल निर्धारन पारीगी से होगा, तो यह सब चीज़ें जोड़ी ह कोशलों को जानने के लिए आप कई चीज़ों को शामिल कर सकते हैं, जिसकी मूल निर्धारन करना, तुलना करना, सार निकालना, डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, वर्णन करना, भेद करना, अंतर करना, तो यह सारी चीज़ें, आप बहुत सारी हो सकते हैं, बच्चों के नि यह सब इसमें बताया गया है तो इसी टॉपिक के साथ में यह हमारी यूनिट भी यहां पर खतम हो गई है यूनिट 10 एकाई 10 और नेक्स लेक्चर से हम अपने अगली एकाई को शुरू करेंगे तेजी से हम कोर्स खतम करने की तरह बढ़ रहे हैं 505 के तो लेक्चर से अगर आपको पसंद आ रहे हैं हेल्फ कर रहे हैं तो आप लाइक जरूर कीजेगा शेर जरूर की दियारों के साथ हमसे जोड़े नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए बटन को दबाईए घंटी के जिससे कि आपको हर अपडेट वीडियो का जरूर मिलें लाइक शेर और सब्सक् झाल